सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटस वीडियोस को देखने के लिए हेलो एंड वेलकम टू लवनीश सर की क्लास आज की ये शिक्षा निदेश आले राष्टे राजधानिक शेत्र दिल्ली की वर्कशीट वर्कशीट नमबर 27 जो की कक्षा छटी के विध्यारतियों के लिए है यह ली गई है समाजिक विज्यान के भुगोल विशे से और जिसकी पाठेपुस्तक का नाम है प्रित्वी हमारा आवास और जिस पाठ को आज इस वर्कशीट में हम समझ रहे हैं वह है अध्याय पांच प्रित्वी के प्रमुख परिमंडल जिसमें हम जल मंडल के बारे में जानकारे प्राप्त करेंगे तो चलिए शुरुवात करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं प्रित्वी की सतह पर महासागरों जीलों नदियों भूमिगत जल तथा अन्य जलाशियों के रूप में उपस्तित जल को जल मंडल कहा जाता है अब आप समझें की जल म मंडल किसे कहते हैं जो प्रित्वी की सतह पर महासागर हैं जील हैं नदियां हैं भूमिगजल यानि जो जमीन के नीचे का जल है और जो अन्य जलाश हैं उनके रूप में जितना भी जल उपस्तित है उन सब को जल मंडल कहा जाता है प्रित्वी को नीला ग्रह भी कहा जाता क्योंकि प्रित्वी पर 71 प्रतीशत भाग जल के रूप में उपस्तित है अब कहने को तो 71 प्रतीशत है लेकिन इस में से 97 प्रतीशत से अधिक पानी महासागरों में खारे पानी के रूप में पाया जाता है यानी पानी तो है लेकिन वो हमारे किसी काम का तो नहीं है क्योंकि इस 71 परसेंट 71 प्रतीशत में से भी 97 प्रतीशत से जादा पानी महासागरों में खारे पानी के रूप में है और जो ताजा पानी है वो सिर्फ देखे कितना है 2.5 प्रतीशत कितना? 2.5 और जो 97 प्रतीशत भाग है पानी का वो खारे पानी के रूप में महासागरों में स्थेत है फिर आज की इस वर्गशीत में हमारे हमारी सुन्दर पृत्वी का एक चित्र भी दे रख है आप इसे ध्यान से देखिए ये वाके ही अंत्रिक्ष में देखने पर भी ऐसा ही नजर आता है ये जो नीला नीला रंग है ना ये केवल दिखाने के लिए नहीं है बलकि जब अंत्रिक्ष से पृत्वी को देखा जाता है तो वो ऐसी ही नजर आती है और इसका कारण अभी अभी हमने समझा है क्योंकि 71 प्रतीशत भाग इसमें पानी के रूप में पाया जाता है इसलिए इसको नीला ग्रह कहा जाता है और ये नीला दिखता भी है तो चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक यानि महासागरों की और महासागर क्या है महासागर जल मंडल के मुख्य भाग है ये खारे पानी के विशाल शेतर है तो आपको पता चला महासागर क्यों कहते है क्योंकि ये बहुत विशाल शेतर में स्थित है यानि सिर्फ पानी, सिर्फ पानी और पानी और पानी भी कैसा बिलकुल खारा पानी जो कि आप पी भी नहीं सकते महासागर्ये जल हमेशा गतिशील रहता है तरंगे, जुआरभाटा तथा महासागर्ये धाराएं महासागर्ये जल की तीन प्रमुख गतियां है यानि तीन गतियां जो महासागर ये जलकी हैं वो क्या हैं तरंगे जो की लहरे उठती रहती हैं जुआर भाटा और महासागर ये धा रहें अब पूरी दुनिया में पांच प्रमुक महासागर हैं जैसे आपको याद हो हमने पिछली वर्क्षीट में साथ महाद्वीपों के बारे में समझा था आज हम पांच प्रमुक महासागरों के बारे में जान रहे हैं उनके नाम जान रहे हैं तो पहला है प्रशांत महासागर जो की दुनिया में सबसे बड़ा महासागर हैं Atlantic महासागर हिंद महासागर जो कि हमारे भारत के दक्षिन में भी है दक्षिनी महासागर तथा Arctic महासागर यह पाँच महासागर हैं तो अब हम चलते हैं अपने आसान से प्रशन उत्तर की ओर तो पहला प्रशन है कि जल мंडल से आप क्या समझते हैं बहुत ही असान, प्रित्वी की सतह पर महासागरों, जीलों, नदियों, भूमिगज जल तथा अन्य जलाशयों के रूप में उपस्तित जल को हम जल मंडल कहते हैं दूसरा प्रशन है कि प्रित्वी को नीलागर है क्यों कहा जाता है तो प्रित्वी को नीलागर है इसलिए कहा जाता है क्योंकि प्रित्वी पर 71 प्रतीशत भाग जल के रूप में उपस्तित है और तीसरा प्रशन प्रमुक पांच महासागरों के नाम लिखे जो कि अभी अभी हमने समझे हैं तो पांच प्रमुक महासागर हैं प्रशाद महासागर, अटलांटिक महासागर हिंद महासागर, दक्षनी महासागर तथा आर्क्टिक महासागर तो ये तो थी आज की वर्कशीट अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सभी समझ में आया हूँ तो इस चैनल को जादा से जादा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और बहुत जादा शेयर भी कीजिए और हाँ मेरे साथ इसी तरह आसानी से वर्कशीट को समझते रहिए लेकिन ध्यान और मन लगा कर पूरी मेहनत और लगन के साथ ओनलाइन ही सही पढ़ते जरूर रहिए और अगर आपको कोरोना वारेस को हराना है न तो नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोते रहिए मास्क जरूर लगाईए क्योंकि जब तक दवाई नहीं तब तक कोई डिलाई नहीं धन्यवाद